हेलो दोस्त, ये वीडियो rrb ntpc result दो हज़ार बाईस में station master के लिए स्पेशल है। स्कोर कार्ड का Link active हो गया है, क्वालिफाइड not qualified status आपका हो गया है, यानी सूटेबल not suitable भी कह सकते हैं। कुछ लोगों का दो दो नंबर या पॉइंट टू नंबर से सिलेक्शन नहीं हो रहा है, क्या फ्यूचर में इनको मौका मिलेगा सेकंड थर्ड या और डी बी में? तो निश्चिंत रहिए, अभी वैकेंसी ख़त्म नहीं हुई है, अभी वैकेंसी शुरू भी नहीं हुई है, एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है, वैकेंसी की प्रोसेस अभी बहुत आगे तक चलेगी। समझ गए होंगे, समझदार होंगे तो। तो सबसे चलिए एक एक करके बात करेंगे, सारा डिटेल पे बात करेंगे कि फ्यूचर में मौका कैसे मिलता है वो भी बात करेंगे। यहाँ कोई पेपर कटिंग माध्यम और कोई माध्यम नहीं है, बस जो एक्सपीरियंस मैंने देखा है उसी के बारे में कर रहा हूँ। हो सकता है कहीं गलत भी हो जाए, कहीं सही भी हो जाए। तो अभी से मैंने छः घंटा पहले एक वीडियो बनाया था, rrb ntpc का रिजल्ट का गुड न्यूज़ है, रिवाइज रिजल्ट कोलकाता और उसका तो आ गया है, लेकिन साइको स्कोर पे काम चल रहा है। ये ऑफिशियल न्यूज़ थी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि आज ही आ जाएगा, लेकिन बोला गया था कि जल्द से जल्द जारी किया जाएगा। जैसा कि मैं शुरू से ही आपको बोलते रहा हूँ कि रेलवे इस रिजल्ट को देने में जल्दी हो रही है, चाहे कोलकाता में गलती हो जाए, गोवा आपका गोरखपुर में कुछ गलती हो जाए, लेकिन रिजल्ट को बहुत फास्ट कर रही है, ये सबको दिख रहा है। और उसका मेन कारण है नौ नौ दो हज़ार इक्कीस की सुनवाई। उससे पहले रेलवे एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे पहुंचना चाहती है जिससे उनको लगे कि जो डिसीजन आए वो डिसीजन पूरी वैकेंसी को तो नहीं पलट दे। तो ये सारी चीज़ें आप समझ सकते हैं। रेलवे कॉन्फिडेंस भी है और आगे के प्रोसेस में भी जा रहा है। एक वकील के अगेंस्ट हाई कोर्ट में छः वकील लगा दिया, यानी आप समझ सकते हैं रेलवे को चाहिए कि जल्दी से जल्दी हमें रिजल्ट की प्रक्रिया कर दे। ऑलरेडी रेलवे दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार बाईस तक बहुत डिले कर चुका है, ये सबको पता है। और ये सारी चीज़ें को होगा तो क्या होगा। तो चलिए, मैंने बोला था कि आपको लिंक आज आ जाएगा, आज नहीं मैंने बोला था आ तो जाएगा, जल्दी तैयार हो रहा है, लेकिन अब ऑफिशियल तो कोई भी देखने से लिए चलना पड़ेगा हमें वेबसाइट पे। और वेबसाइट कहाँ मिलेगा, तो हमें मिलेगा रेलवे का वेबसाइट यहाँ पे। तो भुवनेश्वर में आते हैं, बाकी बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करना है। तो यहाँ पे अगर हम आए तो यहाँ पे आपको आठ ही के डेट में आज आ चुका है रिजल्ट, आपका सात और आठ को आया है, कई आरआरबी का सात आरआरबी का, कई का आठ का। तो यहाँ पे आपका देख दीजिएगा view score card for station master, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है जैसा कि पहले डालते आए हैं, उसके बाद ये नंबर डालना है कैप्चा के रूप में, और आप यहाँ पे सबमिट कर देंगे तो आपका स्कोर कार्ड दिखेगा। स्कोर कार्ड किस तरह से दिख सकता है उसका सैंपल लेके आया हूँ, कुछ कैंडिडेट ने शेयर किए हैं, उन्हीं का है। इन कैंडिडेट का देखिए स्कोर कार्ड में रोल नंबर अपने है, कैंडिडेट का नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, उसके अलावा उनकी साइको टेस्ट क्वालिफाइड और not qualified है उसकी स्टेटस है। यहाँ पे सूटेबल लिखा हुआ है, जो कैंडिडेट not qualify होंगे उनकी not suitable होगा। लेकिन इस वीडियो में not suitable के बाद तो आपका बचता है ऑप्शन कहाँ पे, लेवल फाइव थ्री फोर में। लेकिन जो सूटेबल कैंडिडेट है लेवल फोर में नहीं बनेगा, लेवल फोर में भी इसी साइको से रिजल्ट बनना है, तो उनके लिए तो फाइव थ्री और टू पे उम्मीद करना चाहिए। लेकिन जो सूटेबल है वो फाइव थ्री टू में तो जाएंगे ही जाएंगे, अगर उनका अच्छा स्कोर रहा, कटअप से ऊपर रहा तो यहाँ तो ऑप्शन है। लेकिन इसके अलावा भी ऑप्शन है, वो इस वीडियो में बात करेंगे आगे कि उनको कहाँ कहाँ मिल सकता है सेकंड थर्ड डी बी और क्यों मिलेगा, वो चीज़ें की बात करेंगे। तो कैंडिडेट का स्कोर तीस परसेंट में देखेंगे तो यहाँ पे तेईस पॉइंट बीस इतने हैं, अच्छा स्कोर है और वेरी गुड कह सकते हैं। स्कोर में ये वेरी गुड स्कोर होता है साइको का। लेकिन कैंडिडेट का मार्क्स अगर सी बी टी के बाद देखेंगे तो यहाँ पे ये इनका सी बी टी में मार्क कम था, जिसके कारण से छियासठ पॉइंट इक्यानवे और यहाँ का कचर छियासठ पॉइंट तिरानवे गया है इस कैटेगरी का, यानी पॉइंट का नंबर टू कैंडिडेट है। तो बेस्ट होप अभी आपके पास ऑप्शन बंद नहीं हुआ है। अगले अगर फाइव थ्री टू में अगर कहीं होता है तो अच्छी बात है, नहीं तो अभी आपके लिए ऑप्शन है, उसी ऑप्शन को बात करेंगे इस वीडियो में पूरे डिटेल के साथ। तो ये आपका आ गया है। तो अभी तक हमने बात कर लिया क्वालिफाइड not qualify का आपका लिंक जनरेट हो गया, वीडियो में बनाया था, बिल्कुल जो रिजल्ट की कुछ सूचना थी सही हो गई है। अब पॉइंट टू वाले कैंडिडेट देखिए फाइव थ्री टू में हो गया, उसके लिए तो ऑलरेडी वीडियो अभी हमने बना लिया है कि एक्सपेक्टेड गुड गार्ड से एक ऐसा पोस्ट है जो अभी बहुत लोगों को कल्याण कराएगा। गुड्स गार्ड की बात करेंगे, जी डी की बात कर रहे हैं। गुड गार्ड्स ऐसा पोस्ट है अभी लोगों को कल्याण कराएगा, ऐसा बात नहीं है कि आपको साइको में नहीं हुआ है तो अभी घबराइए नहीं, जी डी अभी आपके लिए अवेलेबल है। और बाकी पोस्ट तो है ही है, लेकिन जी डी स्पेशल इसलिए मैं कर रहा हूँ कि station master और जी डी दोनों एक दूसरे के समानांतर चलते हैं। पूरी वैकेंसी मैंने करीब कम से कम पिछली तीन चार वैकेंसी का देखा हूँ डिटेल, सब समानांतर ही चलते हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, ज़्यादा से ज़्यादा दो और तीन नंबर का डिफरेंस होता है, या इससे कम या इससे ज़्यादा, दोनों तरफ होता है। तो इसलिए आपको ऑप्शन अभी है। अब चलते हैं फ्यूचर के बारे में। देखिए दो नंबर से कम है तो अभी क्या होता है पहले यहाँ जान लीजिएगा, ये कहीं किताबों में नहीं मिलेगा, पेपर कटिंग में नहीं मिलेगा, आपको समझने के लिए मिलेगा, थोड़ा जो एक्सपीरियंस है और पिछला वैकेंसी का हिस्ट्री है उसके आधार पर। यहाँ पे हमने चार पॉइंट बनाया है, do not turn up candidate, rejected candidate, one year joining और एडिशनल रिक्वायरमेंट। ये क्या है, फुलफिल करता है जो कैंडिडेट सूटेबल है, किसका, साइको का, या टाइपिंग टेस्ट का या और भी नॉन टाइपिंग वाले टेस्ट का, उन सारे कैंडिडेटों का जिनका भी सिलेक्शन नहीं हुआ है और उनको अगर अगर फ्यूचर में ज़रूरत पड़ेगा तो इन चार मदों से क्या करा जाएगा, भरा जाएगा, यानी फील किया जाएगा। अब फील करने का तरीका समझिएगा क्या है। पहले तो आपकी जो कैंडिडेट हैं पैनल की वैलिडिटी दिया जाता है, तो इस बार तो वेटिंग है नहीं तो पैनल की वैलिडिटी तो कोई इशू नहीं रहेगा। दो ईयर का ऐसा होता है, पैनल का वैलिडिटी शुरुआत में बढ़ा के एक ईयर एक ईयर बढ़ाते जाते हैं। दो हज़ार अठारह की पैनल की वैलिडिटी दो हज़ार तेईस तक कर दिया है, तो आप समझ सकते हैं कि ये चार पाँच सालों तक लाइव रखा है। तो ये आपकी रिजल्ट की वैलिडिटी बनी हुई रहती है जब तक रेलवे उसको क्लोज ना कर दे। क्लोज कराना पड़ता है अप्रूवल लेके कि हम इस वैकेंसी को क्लोज कर रहे हैं, अब इसमें से किसी को हम नहीं लेंगे आगे, तब क्लोज होगा। तो अभी जब तक ये क्लोज नहीं होगा तब तक आपका लाइव बचा हुआ है। अब बचा हुआ है तो कहाँ कहाँ बचा हुआ है, देखिए do not turn up candidate पहला, इसमें भी अलग अलग है, सारी चीज़ों को बता रहा हूँ। एक कैंडिडेट को डी वी में नाम आ गया, मेडिकल एग्जामिनेशन में नाम आ गया, ध्यान दीजिएगा, कैंडिडेट डी वी में गया, मेडिकल में नहीं गया, यहाँ यस है यहाँ नहीं गया, यहाँ पे नो हो गया, रेड लगा दूँ, अच्छा चलिए यहाँ पे नो हो गया। अब एक कैंडिडेट उल्टा भी हो सकता है, डी वी में भी, भी नहीं गया, मेडिकल में भी नहीं गया, क्योंकि डी वी पहले होती है, मेडिकल एग्जामिनेशन उसके अगले दूसरे तीसरे दिन में होती है। और एक ऐसा भी कैंडिडेट होता है कि डी वी में भी गया, मेडिकल में भी गया, लेकिन मेडिकल में कुछ दिक्कत आई, वहाँ से भी छोड़ के चला गया। इन सारे कैंडिडेट को बोलते हैं do not turn up candidate. और ये पूरी वैकेंसी में पाँच से दस परसेंट का रेशियो होता है। मान लीजिएगा कि सौ पोस्ट है तो मिनिमम पाँच और मैक्सिमम दस लोग तक ये ऐसे मिलेंगे कैंडिडेट जो इस कैटेगरी में आ जाते हैं। तो ये पाँच और दस पोस्ट किससे भरा जाएगा, जब ज़रूरत पड़ेगी तो सेकंड और थर्ड से भरा जाएगा। और ये भरा जाएगा, वेटिंग नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं समझिएगा कि ये नहीं भरा जाएगा, भरा जाएगा, लेकिन आपकी मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सब कुछ ज्वाइनिंग के नज़दीक होगी। नोटिस पढ़ लीजिएगा कि जब आपकी ज्वाइनिंग देना होगा उसी समय आपको बुलाया जाएगा, वेटिंग में रख के आपको टाइम बर्बाद नहीं किया जाएगा। तो एक तो हो गया कि पाँच से दस परसेंट कैंडिडेटों को अभी भी लाइफ यहाँ चांस बना हुआ है। अभी तो केवल लेवल सिक्स की रिजल्ट आई है, वैसे ही लेवल फाइव में भी आएगी, वैसे ही सभी में आएगा, लेवल फाइव का भी, लेवल थ्री का भी और लेवल टू का भी, सब में यही ऑप्शन बनेगा, इसमें ज़्यादा इशू नहीं आती है। अब दूसरा आता है रिजेक्टेड कैंडिडेट का।
रिजेक्टेड कैंडिडेट कैसे हो सकते हैं? डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई कमी है, यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो सकता है, पहला लिख लीजिएगा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो सकता है। दूसरा क्या हो सकता है, कैंडिडेट की बायोमेट्रिक मैच नहीं कर रही है, कैंडिडेट की और भी कोई चीज़ें रह गई है डॉक्यूमेंट में, लिख दिया ई बी सी हूँ, ई डब्ल्यू एस हूँ और ई डब्ल्यू एस का फॉर्मेट ही नहीं है उसके पास, लिख दिया ओ बी सी हूँ, नॉन क्रीमी लेयर है, क्रीमी लेयर या जो अलग कंडीशन है, एस सी का कैंडिडेट भर दिया है, है you are का कैंडिडेट, ऐसे ऐसे सब करके ये कैंडिडेट रिजेक्टेड लिस्ट में होते हैं। और इसका भी रेशियो पाँच से दस परसेंट का होता है पूरी वैकेंसी में। जनरली पाँच की तरफ ही होता है, दस की तरफ तो नहीं मानेंगे, लेकिन पाँच से दस परसेंट ये भी रेशियो होता है पूरी वैकेंसी का। ये नहीं कह रहा हूँ कि जितने लोग को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में गया तो उतना। तो मान लीजिए ये दोनों का अगर मिनिमम भी कंडीशन बनी तो दस परसेंट सीट तो आपके पास बच ही रहा है, अभी भी दस परसेंट सीट अभी भी फुल करना बाकी है, उसका किस में जाएगा, सेकंड डी बी में। उसके बाद वन ईयर ज्वाइनिंग, ज्वाइनिंग के बाद होता है कैंडिडेट का ट्रेनिंग। ट्रेनिंग में किसी को भात पसंद नहीं आती है, भात समझते होंगे, चावल पसंद नहीं आता, किसी को रोटी पसंद नहीं आता, किसी को साउथ में जॉब हो गया तो मानसून नहीं पसंद में आता, किसी को श्रीनगर भेज दिया तो उनको सर्दी अच्छा नहीं लगती, बहुत सारी चीज़ें हैं। किसी को जो क्लास होता है वो कठिन लगता है, किसी को ट्रेनिंग में पता चलता है बहुत कठिन हो गया, किसी को ये लगता है कि मैं जॉब कर लिया हूँ, ये जॉब से अच्छा जॉब ले सकता हूँ। कुछ लोग ऑलरेडी जॉब में होते हैं और उनका सिलेक्शन हो रखा होता है, जॉब में होते हैं या सिलेक्शन हो रखा होता है, ज्वाइनिंग पेंडिंग है, वो वन ईयर तक जो भी छोड़ेंगे, किसी का डेथ हो गया, किसी का मतलब डेथ भी हो गया अगर इस टाइम में वन ईयर में, इन सारी वैकेंसी को वन ईयर ज्वाइनिंग ईयर के कैंडिडेट को फिर से इसी वैकेंसी से भरा जाता है, जिसको रिप्लेसमेंट पैनल के नाम से जाना जाता है। ये तीनों मदों को समझ गए होंगे। इसमें कैंडिडेटों की संख्या ज़्यादा नहीं होता, छोड़ने वाला में एक से दो परसेंट कैंडिडेट यहाँ होते हैं, लेकिन होते हैं, ये ऐसा नहीं सोचिए कि नहीं होते हैं, एक से दो परसेंट कैंडिडेट यहाँ भी होते हैं पूरी वैकेंसी का। तो आपके पास मिनिमम बारह परसेंट आ गया वैकेंसी का। उसके बाद फ्यूचर में अगर जल्दी वैकेंसी आ गया तो नहीं कर सकते, लेकिन अगर देर से वैकेंसी आई तो एडिशनल रिक्वायरमेंट, बोर्ड का अप्रूवल और एडिशनल डिमांड जो भी होगी उसको भी पूरा किया जाता है। किससे? तो आपकी जो कैंडिडेट लाइव है, साइको पास है, टाइपिंग टेस्ट पास है, जिसने C B T to score अच्छा किया है, नॉन टाइपिंग टेस्ट के लिए एप्लीकेबल है, यानी उन कैंडिडेटों का जो मेरिट अभी बाकी है उनको कैंडिडेट को भी एडिशनल पैनल में लिया जाता है। तो मैं क्या बोला था कि अभी वैकेंसी शुरुआत हुई है, भर्ती की क्या हुआ है, शुरुआत हुआ है, अभी ख़त्म हुआ है क्या? तो आपकी ख़त्म हुआ है एग्जाम, अब शुरू हो रही है भर्ती।
क्या शुरू हो रहा है? भर्ती शुरू हो रहा है और अभी अंत नहीं है, अंत बहुत दूर है। कम से कम वन ईयर और मैक्सिमम दो तीन साल चार तक चलते रहेगा ये प्रोसेस। क्योंकि अगर नया वैकेंसी भी आ गया, मान लीजिए कि रेलवे बोला है कि डेढ़ लाख वैकेंसी लेना है और डेढ़ लाख वैकेंसी सेम के सेम आपको ले लिया, सेम के सेम कहें, अगर उसी टाइम ले लिया, अगर अभी वैकेंसी लिया तब भी ये डेढ़ लाख को अलग अलग पोस्ट होगा, ग्रुप डी, एन टी पी सी वगैरह, और इसको भर्ती प्रक्रिया करने में एक साल लग जाएगा। तो एक साल तक यहाँ तक का जो बारह परसेंट कैंडिडेट हैं इनको इसी वैकेंसी से लगभग लगभग ले लिया जाएगा, जिससे अभी निराश होने की बात नहीं है। कोशिश मैंने इस वीडियो में सारा किया है, हो सकता है किसी को समझ में ना आए, क्योंकि यूट्यूबर में बहुत बड़े बड़े बाबा भी हैं और बहुत अच्छे अच्छे बोलने वाले भविष्यवाणी विद्यार्थी भी हैं और बहुत से यूट्यूबर बहुरूपिया बना के दूसरे चैनल पे बकबक करने भी आते हैं। तो इन सारे चीज़ों को छोड़िएगा, कंसेप्ट को समझिए। अभी वैकेंसी ख़त्म नहीं, अभी वैकेंसी की शुरुआत हुई है, अभी जस्ट एग्जाम का प्रोसेस ख़त्म हो रहा है। Thank you, धन्यवाद।